गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है इंडियन ग्रेट पर्सनालिटीज़ का 7वां क्लास। आज हमारे सामने जो व्यक्तित्व हैं वो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है। आज है 5 सितंबर और आप सब लोगों को very very happy teachers day. आप सब लोग खुश रहें, खूब अच्छे से पढ़ाई करें, आगे बढ़ें, देश का नाम रोशन करें, घर का नाम रोशन करें, जैसे इन्होंने किया। तो इन्हीं के जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये महान की श्रेणी में इनको क्यों डालूंगा, कुछ इनकी अचीवमेंट को भी देखेंगे, कुछ इनके शिक्षा को देखेंगे, ये सब मिलकर के इनको महान बनाती हैं। इनका बचपन लगभग 8 से 10 साल जो था वो इनके ग्रामीण परिवेश में ही बीता है। और उसके बाद इनके माँ बाप जो थे वो थोड़े हिंदू प्रेरणा से ओतप्रोत थे, हिंदुत्ववादी भी थे। हालांकि शिक्षा को ध्यान में रखते हुए इनको वहाँ पे अंग्रेजी शिक्षा के लिए भेजा गया और इन्होंने अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त की। आपको क्यों मैं बताना चाह रहा हूँ, हमारे लिए अंग्रेजी या भाषा दुश्मन नहीं हो सकती, हमारे लिए शिक्षा कभी भी दुश्मन नहीं हो सकती। लेकिन उस शिक्षा का दुरुपयोग हमारे लिए, अगर हम दुरुपयोग करेंगे उसके हम लोग विरोध, उसका हम विरोध कर सकते हैं, ये हमारे लिए मायने वाली बात होगी। लेकिन उसके बाद भी हिंदुत्ववादी होने के बाद भी ये अंग्रेजी शिक्षा में जाते हैं, जबकि उस समय की बात हो रही है। लेकिन कैसे हम क्यों ना जाएं, अगर वो अंग्रेजी शिक्षा नहीं प्राप्त, उनके हम मॉडल को नहीं समझ पाते, उनके अंतर्भावों को नहीं समझ पाते, तभी तो हम आज़ादी को इतनी जल्दी प्राप्त कर पाए, क्योंकि हमने उनके मॉडल को समझा, हमने उन्हीं के तौर पर कांग्रेस की स्थापना की। तो ठीक वैसा ही था। तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का यही प्रारंभिक जीवन जो था, उसके बाद उन्होंने ग्रेजुएशन किया, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया, और वो एमए इन्होंने फिलॉसफी से किया, यानी कि दर्शन शास्त्र। तो बहुत ही बेहतर। और इन्होंने जिस इसमें इस शाखा को, स्कूल ऑफ थॉट्स को सुना था, वो अद्वैत वेदांतवादी थे। आपको पता है अद्वैत वेदांत किसका है? ये शंकराचार्य जी का है। तो इनके स्कूल का, तो इन्होंने इससे फिलॉसफी किया। फिर उसके बाद ये वापस आंध्र प्रदेश की यूनिवर्सिटी जो थी उसमें ये प्राध्यापक रहे, पढ़ाए कुछ समय तक। फिर उसके बाद इनकी शादी वगैरह भी हो जाती है। लगभग 1904 में इनकी शादी होती है। और जब इनकी शादी होती है, इनकी पत्नी का एज 10 वर्ष होता है, मात्र 10 वर्ष की आयु में इनकी जो पत्नी रहती है उनकी शादी होती है। और 3 वर्ष के बाद ये गवन वगैरह होता है, जो गौना उनके साथ फिर रहने लगते हैं। तो अब इनके चलते हैं हम अचीवमेंट पे, अचीवमेंट को देखेंगे।
एक तो इन्होंने उच्च शिक्षा प्राप्त की है, इसका कहीं ना कहीं प्रयोग होना चाहिए। ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में विजिटिंग प्रोफेसर भी रहे। विजिटिंग का प्रोफेसर मतलब कि उनको स्पेशली बुलाया जाता है उस यूनिवर्सिटी में व्याख्यान देने के लिए, और साथ साथ वहाँ का प्रोफेसर का जो प्रोफेसर कह सकते हैं कि मतलब एक तरह से परमानेंट भी थे। और लेकिन जब परमानेंट भी थे ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में, फिर BHU यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के ये वाइस चांसलर भी रहे, फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के भी चांसलर रहे। दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी इन्होंने काम किया, आंध्र प्रदेश में टीचर रहे यूनिवर्सिटी वगैरह में। फिर इसके बाद ये इनके अचीवमेंट क्या है, ये सब लोगों से, यानी इनका कोई राजनीतिक कैरियर था ही नहीं, ये पॉलिटिकल वे में कैसे आए, पॉलिटिकल सिचुएशन में कैसे पड़े। जब इनका सामना जेएल नेहरू से हुआ, जवाहरलाल नेहरू जी से हुआ, तो उन्होंने देखा कि क्यों ना हम इनके विद्या का, इनके शिक्षा का उपयोग भारत के सेवा में भी दिया जाए और अच्छे तरीके से इनको सम्मिलित किया जाए। तो उन्होंने इस चीज़ को करने के लिए उन्होंने जो सभा थी उसमें बैठी थी, विधानसभा जो संविधान सभा थी, उसके सदस्य बने 2 सालों के लिए, 1947 से लेकर के 1949 तक। उसके बाद संविधान सभा जैसे हमारा संविधान बनकर तैयार होता है, फिर इनका यूज ऐसे लगा कि 1950 से 51 तक यूनिवर्सिटी में पढ़ाते रहे। बाकी जो से मैंने बताया इसमें भी लगभग 10 साल तक, 1939 से लेकर के 48 तक थे शायद BHU में। फिर उसके बाद 1953 से लेकर के 62 तक यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी के चांसलर रहे। तो 1952 में जवाहरलाल नेहरू ने एक पद सृजित किया जिसको नाम दिया गया, विधानसभा में पूरी तरह से संसद में एक नियम पारित हुआ 1952 में उपराष्ट्रपति का पद। और ये भारत के प्रथम फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट चुने गए, भारत के प्रथम वाइस प्रेसिडेंट थे। Wait a minute, भारत के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे और टू टर्म्स इन्होंने इसको किया, यानी 1952 से लेकर के 1962 तक, यानी 10 सालों तक, यानी 2 टर्म्स तक उपराष्ट्रपति। और ये भारत के ही पहले ऐसे उपराष्ट्रपति भी थे जो तुरंत उसके बाद भारत के राष्ट्रपति भी बने, यानी 1963 से लेकर के 67 तक ये भारत के राष्ट्रपति भी रहे, 62 से 67 तक। तो आप देख ही रहे हैं ये इनकी खूबियां थी, इनकी अचीवमेंट थी, जिसकी वजह से इनका शिक्षा का। और ये हमेशा एक चीज़ और इनके बारे में कहा जाता है और लिखा भी गया है कि ये जब भी क्लास में जाते थे तो 20 मिनट देर से जाते थे और 10 मिनट पहले निकल जाते थे। और मान लो आपकी क्लास 50 मिनट की है, आपका प्रोफेसर या क्लास टीचर 20 मिनट बाद आता है तो आप तुरंत क्रिटिसाइज वगैरह स्टार्ट हो जाता है और 10 मिनट पहले चला जाता। लेकिन इनके स्टूडेंट इतने ज़्यादा खुश थे, क्यों? उन्होंने कहा कि मैं ये ऐसा क्यों करता हूँ, क्योंकि अगर ये 50 मिनट का क्लास है तो 20 मिनट तो यूं ही बात करने में निकल जाएगा। मैं सोचता हूं कि मैं 20 मिनट जाऊंगा, उन बच्चों को थोड़ा सा स्ट्रेस मुक्त रखना चाहता हूं, यानी उनके ऊपर दबाव पड़ेगा, अभी तुरंत मैं क्लास खत्म हुई, तुरंत एक टीचर आ रहा है तो 5 मिनट मैक्सिमम, अभी 5 मिनट में पहुंच ही जाते हैं। लेकिन ये 20 मिनट्स देते थे, कहते हैं कि जब तक वो पूरी तरह से अंदर से आश्वस्त ना हो जाए कि वो मैं फ्री हूँ, मैं अब पढ़ सकता हूँ, तो वो पढ़ाते थे। और कहते थे कि जब हैवी लेक्चर ज़्यादा हैवी हो जाएगा तो वो उसको पचा नहीं पाएंगे, तो और 20 मिनट ही केवल लेक्चर देते थे और कहते थे केवल इतना ही इनके लिए काफ़ी है, अगर ये इतना पचा लेंगे तो आगे आने वाले टाइम में वो बेहतर कर पाएंगे। यानी कहने का मतलब ये है कि ये बहुत ही युवाओं में काफ़ी फेमस थे, सभी बच्चे उनको प्यार करते थे। तो ये छोटा मोटा जो इनके बारे में जानकारी थी, इवन दो आप ये जो जानकारी है आप चाहो तो गूगल पे भी देख सकते हो इनके बारे में, और भी मैगजीन में देख सकते हो, इनका जीवन परिचय पढ़ सकते हो आप। तो इस प्रकार के व्यक्ति थे, यानी आप देख रहे हो शिक्षा से बहुत बेहतर तरीके से जुड़े रहे, राजनीति में जुड़े रहे, राजनीति से जुड़े रहे, वर्ल्ड पॉलिटिक्स में भी इनका काफ़ी, क्योंकि ये उस समय भारत के राजनयिक भी नियुक्त हुए जब 1949 के बाद 2 सालों के लिए ये रसिया के लिए, रूस के लिए शायद राजनयिक का भी काम करते हैं, एम्बेसडर के रूप में भेजे जाते हैं। और वहाँ पे भी जब इनकी इस प्रतिभा को देखा जाए तब वहाँ पे ये जा करके उपराष्ट्रपति की पद को सुशोभित किया। और राज्यसभा के जैसा का पता उपराष्ट्रपति पदेन सभापति होता है, तो राज्यसभा को भी चलाया। और राज्यसभा के प्रत्येक मेंबर ने इनको आदरणीय, ऐसा आदरणीय कहा, अभी तक के सबसे शायद बेहतर अभी तक कोई उपराष्ट्रपति हुआ या राज्यसभा का सभापति हुआ है, दो एक ही पद, एक ही व्यक्ति हो सकता है उपराष्ट्रपति, वो अभी तक यही है। तो आप इनकी खूबी देख सकते हैं, इनकी शिक्षा की इतनी बड़ी Then के स्वरूप 1954 में ये भारत रत्न इनको मिला। उस समय के राष्ट्रपति माननीय श्री राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा प्रदान किया गया। तो यानी कि आप तक ने भारत रत्न उसी समय इनको मिल गया। तो देख सकते हैं कि इनकी जो अचीवमेंट है कितनी बड़ी है। तो इसलिए इनके जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। आप सब लोग इस बात को समझ रहे होंगे, इनको जानने की कोशिश करेंगे। जितना मैंने बताया थोड़ा बहुत और अच्छे से आप जानना चाहेंगे तो आप और भी चीज़ों को सोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज क्लास इतना ही। Thank you very much.